जय हिंद, नमस्ते, जय माता दी और जय भारत। Taurus आपकी March Prediction में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे March का महीना आपके लिए कैसा रहने वाला है और क्या लेकर आने वाला है। लास्ट तक वीडियो को जरूर देखिएगा और सन मून राइजिंग जैसे भी आप Taurus यानी वृषभ राशि से कनेक्ट करते हैं उसके लिए आप ये वीडियो देख सकते हैं। लास्ट में आपका कलर चक्रा और नंबर ऑफ द मंथ आएगा, बीच में गाइडेंस आएगी, प्लस आपके सोल हेल्पर्स का मैसेज आएगा। सो लेट्स सी Taurus के लिए यानी वृषभ राशि के लिए March का महीना कैसा रहने वाला है, क्या लेकर आने वाला है। Radhe Krishna. March for Taurus, वृषभ राशि के लिए March का महीना। राधे Krishna. ओके, सो काफ़ी कार्ड आ गए हैं। लेट्स सी, पहला कार्ड जो है वो ट्रैवल है, तो मुझे सबसे पहले तो March के महीने में आपके लिए ट्रैवल दिखाई दे रहा है। तो पहला कार्ड जो है ट्रैवल का है। अब ये लिटरल ट्रैवल भी हो सकता है और इंटरनली डिफिकल्ट सर्कमस्टांसेस से एक पीसफुल सर्कमस्टांसेस की तरफ जाने की एनर्जी भी हो सकती है। बट किसी ना किसी तरह का मूवमेंट, किसी ना किसी तरह का चेंज या शिफ्ट जो है वो मुझे आपके कार्ड में पहली ही एनर्जी दिखाई दे रही है। दूसरी एनर्जी अगर मैं यहाँ पर देखूँ तो सेवन ऑफ सोर्ड्स है। Seven of swords usually thief card होता है और अगर आप देखें तो सिक्स और सेवन सीक्वेंस है, थीफ कार्ड है और थीफ कार्ड के साथ जो है थ्री ऑफ सोर्ड्स है। थोड़ा सा केयरफुल रहिएगा, कोई आपका विश्वास जीतकर आपका दिल तोड़ सकता है, कोई आपकी Privacy में खलल डाल सकता है, कोई आपकी Privacy में एक तरह से बार्जन कर सकता है, कोई किसी तरह की प्रॉमिस जो है वो ब्रेक कर सकता है, किसी तरह की चीटिंग या किसी तरह का कोई ऐसा एक्शन जहां पर आपसे कुछ ले लिया जाए या आपको हर्ट किया जाए, उसकी पॉसिबिलिटी बहुत स्ट्रांग बन रही है। तो थोड़ा सा आपने केयरफुल रहना है। दिस कुड ऑल्सो मीन कि आपने सडनली किसी किसी भी बात में आकर इमीडिएटली ट्रैवल नहीं करना है, थोड़ा सा अपने आप को बैलेंस रखना है, बहुत जल्दबाजी में डिसीजंस नहीं लेने हैं और थोड़ा सा केयरफुल रहना है। दो ये आपके भले के लिए होगा, आपके अच्छे के लिए होगा, लेकिन फिर भी आंख मूंद कर किसी पे विश्वास नहीं करना है और किसी को अपना पासवर्ड या वो सब शेयर नहीं करना है। थोड़ा सा केयरफुल रहने की एनर्जी है। नेक्स्ट कार्ड जो है यहाँ पर एट ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी है। एट ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी फिर से ट्रैवल इंडिकेट करती है और यहाँ पर फिर से सडन ट्रैवल या सडन मूवमेंट की एनर्जी दिखाई दे रही है। ना ऐसा हो सकता है कि कुछ ऐसा हो आपकी लाइफ में जहाँ पर आप ट्रैवल करें, आप कहीं जाएं या किसी तरह का कोई कोई पर्सन आपकी तरफ ट्रैवल करे आए और वहाँ पर किसी तरह का कोई इवेंट या प्रॉब्लम या कुछ ऐसा हो जिसकी वजह से आपको सडनली कहीं मूव करना पड़े। और ये जो है ये आपके पास्ट से रिलेटेड मुझे लग रहा है और हैंग्ड मैन की एनर्जी है, तो थोड़ी सी स्टक सिचुएशंस या थोड़ा सा पास्ट के बारे में सोचना, नॉस्टैल्जिया, ओवर थिंकिंग, उसकी एनर्जी भी मुझे दिखाई दे रही है। तो मैं यहाँ पर बोलूँगी कि March के महीने में आपको कुछ चीज़ों को लेकर केयरफुल रहना है। फर्स्ट, आपने बिना सोचे समझे डिसीजन नहीं लेने हैं। सेकंड, इमोशनल, अपने आप को इमोशनल बैलेंस में रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। थर्ड, आंख बंद करके किसी पे भरोसा नहीं करना है। फोर्थ, पास्ट से कोई रिलेशनशिप या पास्ट के किसी पर्सन को आपकी मदद की ज़रूरत हो सकती है और आपको अपने आप को हर्ट करके मदद नहीं करनी है, अपने आप को बैलेंस रख के मदद करनी है। या हो सकता है you might just have to sleep over it. तो आपको थोड़ा सा सोच के समझ के और बैलेंस तरीके से एक्शन लेना है, जल्दबाजी में एक्शन नहीं लेना है। हम कुछ और कार्ड्स निकालेंगे जिससे थोड़ी और क्लैरिटी आएगी। तो Taurus वृषभ राशि के लिए राधे Krishna, वृषभ राशि के लिए और क्या पता होना चाहिए, थोड़ी और क्लैरिटी वृषभ राशि के लिए Radhe Krishna. Taurus month of March, March का महीना Taurus यानी वृषभ राशि के लिए March का महीना, राधे Krishna, March का महीना Taurus के लिए। Okay, so we have three cards, let's see और क्या आया है। पहला कार्ड जो है यहाँ पर अगेन नेफ्स की एनर्जी, बेसिकली डेविल एनर्जी है ये, और ये डेविल कार्ड ही है। और अगर आप यहाँ पर देखें तो आपको बहुत ज़्यादा चेन और अंधेरा दो तरह की एनर्जीज यहाँ पर आपको दिखाई देंगी। एक चेन दिखाई देगी, एक शेडो दिखाई देगी, अंधेरा दिखाई देगा, लेकिन यहाँ पर एक बहुत ब्यूटीफुल डोर जो है वो ओपन अप हो रहा है, right. So it is not all dark, मतलब ऐसा नहीं है कि बहुत बड़ी प्रॉब्लम है, ऐसा नहीं है कि बहुत बड़ा इशू है, लेकिन आपको कहीं ना कहीं रास्ता मिलेगा प्रॉब्लम से निकलने का, अगर आप अपने आप को स्टक नहीं करोगे प्रॉब्लम में, अगर आप अपने आप को ओवर थिंकिंग में नहीं डालोगे। लेकिन थोड़ा सा केयरफुल रहने का महीना तो फॉर श्योर है ये आपके लिए, और क्योंकि पहला ही कार्ड वैसा आया है। सेकंड कार्ड जो है टेन ऑफ कप्स का है, अगेन फैमिली, फैमिली कनेक्शंस, उनसे मिलना, कनेक्ट करना, वो एनर्जी डेफिनेटली डेफिनेटली है। और तीसरा कार्ड जो है वो आशिका सिक्स, सो बेसिकली लवर्स का कार्ड आया है, और लवर्स का कार्ड जो होता है चॉइसेस का कार्ड होता है, कनेक्टिविटी का कार्ड होता है। और मुझे यहाँ लग रहा है कि अगर कोई इशू आएगा या अगर कोई ट्रबल होगी तो ये ज़्यादातर आपके लव्ड वन से या फैमिली से रिलेटेड होगी, और आपको थोड़ा सा केयरफुल रहना पड़ेगा। और जब आप इस इस लिमिटेशन को ब्रेक कर देंगे, ये जो अपने आप को आप हर्ट करते आ रहे हैं या हर्ट कर रहे हैं या किसी भी तरह से कुछ छुपा रहे हैं और अपने आप को तकलीफ में रख रहे हैं, अगर वो आप बंद कर देंगे तो एक्चुअली सब कुछ बहुत ब्यूटीफुल और पॉजिटिव हो जाएगा। तो थोड़ा सा आपको ना इमरजेंसी में भागने की एनर्जी मुझे दिख रही है और आपको थोड़ा सा केयरफुल रहना है। जस्टिस है, अल्टीमेटली बैलेंस है, और बैलेंस का ही ध्यान रखना जो है वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी भी रहेगा। अब सबसे पहले मैं आपके मनी की बात करूं या मनी एनर्जी की बात करूं तो मनी के पर्सपेक्टिव से मुझे लगता ही नहीं है कि मनी <laughs> इस बार आपका फोकल पॉइंट होने वाला है इस महीने, क्योंकि मनी की एनर्जी मुझे कहीं नहीं दिखाई दे रही है आपके कार्ड्स पे। कोई भी पेंटिकल कार्ड, एक भी पेंटिकल कार्ड नहीं है इतने कार्ड्स में, तो मनी की एनर्जी मुझे कहीं नहीं दिखाई दे रही है। बट हाँ, चीटिंग की एनर्जी या चीटिंग की पॉसिबिलिटी है, तो थोड़ा सा केयरफुल रहना है। बहुत जल्दबाजी में मदद करने नहीं भागना है, बहुत जल्दबाजी में किसी के ऊपर विश्वास नहीं करना है, खुद को तकलीफ में डाल के किसी के लिए कुछ नहीं करना है, ये ज़रूर याद रखिएगा आप। जब हम खुद को तकलीफ में डालते हैं तो हम एक्चुअली मदद नहीं कर पाते हैं और एक्चुअली मदद करने भागते हैं और खुद ही तकलीफ में आ जाते हैं, तो इसीलिए थोड़ा सा केयरफुल रहिएगा। वो कोई भी प्रॉब्लम इतनी बड़ी नहीं होगी कि आप उनको उसको सॉल्व ना कर पाए, पर थोड़ा सा मनी को लेकर अपने आप को बैलेंस रखना है। बट अदरवाइज कोई ऐसी दिक्कत वाली बात नहीं है, बट चॉइसेस का महीना है, सही चॉइस करनी है। अगर मैं बात करूँ आपके रिलेशनशिप्स की, और मुझे लगता है कि वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि मुझे यहाँ पर दो तरह से ट्रैवल या मूवमेंट की एनर्जी दिखाई दे रही है। एक तरह से ऐसा लग रहा है कि कुछ लोग आपकी तरफ ट्रैवल कर सकते हैं या आ सकते हैं, दूसरी तरफ ऐसा लग रहा है कि आप कहीं ट्रैवल कर सकते हो या जा सकते हो, लेकिन इस सारी ट्रैवल और मूवमेंट में या लव्ड वंस के साथ मुझे कहीं ना कहीं एक एनर्जी ऐसी लग रही है जहाँ पे आपकी Privacy जो है वो किसी तरह से डिस्टर्ब होगी, या फिर कोई ऐसी चीज़ हो सकती है, बात हो सकती है जो आप किसी के पीछे कह रहे हो और वो इंसान उसी वहीं पे उसी वक्त सुन ले और हर्ट हो जाए बहुत ज़्यादा। ऐसा भी हो सकता है कि आपको सडनली <coughs> किसी की हेल्प करने के लिए ट्रैवल करना पड़े, लेकिन आप खुद ही, आपकी तबीयत आपका साथ ना दे। थोड़ा सा मुझे स्टक एनर्जीज लग रही हैं, तो एडिक्शंस या थर्ड पार्टी इन्वॉल्वमेंट, मतलब किसी और के साथ इन्वॉल्व होना, किसी और के लिए अट्रैक्टेड फील करना, ओवर पॉजेसिव होना, ओवर कंट्रोलिंग होना, ये चीज़ें जो हैं थोड़ी सी आपको छोड़नी पड़ेंगी, थोड़ी सी आपको गिव अप करनी पड़ेंगी। और अगर आप वो करते हो तो फिर अल्टीमेटली मुझे हैप्पीनेस दिख रही है, फैमिली के साथ कनेक्ट करना दिख रहा है, लव्ड वंस के साथ कनेक्ट करना दिख रहा है और बेहतर एनर्जी दिख रही है। तो इस महीने आपने एक चीज़ का ध्यान रखना है, आपने ना किसी की भी बुराई नहीं करनी है, और स्पेशली अगर आप कहीं किसी के पास हो तब तो बिल्कुल किसी की बुराई नहीं करनी है, क्योंकि जिसके बारे में आप कुछ गलत बोल रहे होंगे वो इंसान सुन लेगा, और वो सुन लेगा तो बहुत हर्ट होगा, हर्ट होगा तो वो सडनली आपको छोड़कर जा सकता है या कोई एक्शन ले सकता है जो बहुत थॉटफुल नहीं होगा। तो ये आपने ध्यान रखना है अपनी सारी रिलेशनशिप्स में, किसी की भी बुराई नहीं करनी है, किसी को भी कुछ बुरा नहीं बोलना है, किसी को भी कोई गलत कोई गलत नहीं बोलना है, पीठ पीठ के पीछे किसी के कुछ नहीं करना है। दूसरा, ट्रैवल और अपनी हेल्थ का ध्यान बहुत ज़्यादा रखना है, ओवर पॉजेसिव ओवर कंट्रोलिंग नहीं होना है, और पूरे मंथ में पॉसिबिलिटीज़ पे ध्यान देना है, क्या अच्छा हो सकता है, क्या पॉसिबल है, क्या आप बेहतर कर सकते हो, क्या आप अच्छे से कर सकते हो, उस पर ध्यान देना है। लिमिटेशंस पे बिल्कुल भी ध्यान नहीं देना है, नेगेटिव बिल्कुल नहीं होना है, और बैलेंस बहुत ज़्यादा ज़रूरी रहेगा, बहुत ज़्यादा ज़रूरी। ओवर थिंकिंग नहीं करनी है, ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी रहेगा ये भी आपके लिए। तो और थोड़ा नॉस्टैल्जिया हो सकता है, पास्ट की एनर्जीज, पास्ट से कोई रिलेशनशिप अचानक वापस आ जाए, आपको पास्ट के किसी रिलेशनशिप में किसी की हेल्प करने के लिए अचानक से जाना पड़े, उस तरह की एनर्जीज पॉसिबल लग रही हैं मुझे, रह रही हैं, लेकिन आपको थॉटफुल डिसीजंस लेने हैं, जल्दबाजी में डिसीजंस नहीं लेने हैं। बहुत सारी कम्युनिकेशंस आने वाली हैं इस महीने, ट्रैवल मूवमेंट होने वाला है इस महीने, और बहुत सारी थिंकिंग भी होने वाली है। लेकिन अगर आप सही तरह से चलोगे तो नया दरवाज़ा खुलेगा और लव्ड वंस के साथ समय भी बिताओगे, अच्छा महसूस भी करोगे और और ज़्यादा बैलेंस भी आपकी लाइफ में आएगा। अगर हम बात करें आपके हेल्थ की, तो हेल्थ के पर्सपेक्टिव से अगर हार्ट का कोई भी इशू है या ब्लड प्रेशर का कोई भी इशू है, अपना ध्यान रखना है। Blood pressure, heart, even diabetes या शुगर, अपना ध्यान रखना है, वाटर इनटेक का बहुत ध्यान रखना है। अगर आप ट्रैवल कर रहे हो तो ट्रैवल में अपनी हेल्थ का ज़्यादा ध्यान रखना है। एडिक्शन से बिल्कुल दूर रहना है, किसी भी तरह की एडिक्शन हो, वो ज़्यादा सोने की, फास्ट फूड की, गलत खाने की, जो भी एडिक्शन हो, एडिक्शन से बहुत दूर रहना है और रेस्ट ज़रूर करना है। आपने बैक हेल्थ या स्पाइन हेल्थ का भी ख्याल रखना है। हेल्थ वाइज मुझे मंथ थोड़ा सा चैलेंजिंग ऑफ एंड ऑन मुझे लगता है चैलेंजिंग है मंथ, बट अगर आप ध्यान रखोगे और बैलेंस में रखोगे सब कुछ तो वो चैलेंज जो है वो आप हैंडल कर पाओगे, उसमें कोई बहुत मेजर इशू नहीं होने वाला है या बहुत मेजर ट्रबल नहीं होने वाली है। आपके करियर की बात करते हैं तो करियर में भी एक चीज़ जो मैं बोल रही हूँ, इस महीने आपने गांठ बांध लेनी है कि किसी के पीठ के पीछे किसी की बुराई नहीं करनी है, कहीं किसी की Privacy में इंटरफेयर नहीं करना है। अगर कोई आपको किसी तरह का बेनिफिट दे रहा है किसी पर्सन से और उसने आपसे किसी तरह की कोई प्रॉमिस ली है या कोई आप पे रिस्ट्रिक्शन डाली है, उस रिस्ट्रिक्शन को टू द टी फॉलो करना है, ब्रेक नहीं करना है। पास्ट की किसी ऑर्गेनाइजेशन से अचानक से कोई ऑफर आ सकता है, भागना नहीं है, एकदम एकदम अपनी जॉब नहीं छोड़ देनी है, थोड़ा सा सोचना है, स्लीप ओवर इट, क्योंकि अभी मुझे चेंज की एनर्जी बहुत अच्छी नहीं लग रही है। तो मुझे लग रहा है कि जो चॉइसेस आपने करनी है वो जहाँ हो वहीं पे आप बैलेंस रहो तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। एकदम स्ट्रेस में आकर, टेंशन में आके जॉब में कोई चेंज, एकदम स्ट्रेस में टेंशन में आके कहीं भाग जाना, एकदम स्ट्रेस में टेंशन में आके जॉब या अपना वर्क जो है छोड़ देना, कोई अपॉर्चुनिटी छोड़ देना, कोई अपना पैशन छोड़ देना, ये नहीं करना है। थोड़ा सा केयरफुल रहना है। मंथ दो मंथ चैलेंजिंग है, लेकिन ये चैलेंज कई बार इसलिए भी होते हैं कि हम कितने बैलेंस्ड हैं। तो अगर आप बैलेंस्ड हैं और अगर उस बैलेंस का आप पूरी तरह से ध्यान रखते हैं और फटाफट एकदम परेशान नहीं हो जाते हैं, एकदम डिसीजन नहीं ले लेते हैं बिना सोचे समझे और थोड़ा सा अपने वर्ड्स को वे करते हैं, तो फिर करियर वाइज भी मंथ जो है ultimately by the end of it, like last fifteen days, मतलब पहले फिफ्टीन डेज चैलेंजिंग है ज़्यादा और लास्ट के फिफ्टीन डेज जो हैं वो uh, अच्छी न्यूज़, कोई अच्छी खबर जो है लेकर आ सकते हैं और जो आप डिज़र्व करते हो वो आपको मिलेगा। तो उसमें आपको बिल्कुल भी घबराने की या नेगेटिव होने की ज़रूरत नहीं है। तो हेल्थ, वेल्थ, लव और करियर तो हमने देख लिया। अब आपका स्पेशल मैसेज देख लेते हैं Taurus के लिए क्या स्पेशल मैसेज है पूरे महीने। अगर आपको किसी तरह की दिक्कत होगी तो आपको क्या सोल्यूशन अप्लाई करना है। राधे Krishna, वृषभ राशि Taurus. ओके, ये कार्ड बिल्कुल अलग आ गया हाथ में, तो यही कार्ड है आपके लिए। बोलता है number fifteen, garden, something lovely will grow from this. So challenges हैं, जब आप एक सीड को लगाते हो और उस सीड को आप नर्चर करते हो, कितना चैलेंजिंग होता है, कितना सारा उसका घास निकालना, उसमें पानी डालना, बहुत सारी चीज़ें होती हैं। फूल खिलता है तो कांटे भी होते हैं, बहुत सारे Challanges होते हैं। लेकिन उन Challanges के बाद जब कुछ निकल कर आता है वहाँ से तो कितना ब्यूटीफुल होता है, कितना अमेजिंग होता है। वो फर्स्ट फ्लावर आपको कितना अच्छा लगता है। तो मंथ चैलेंजिंग है, इसमें कोई शक नहीं है, लेकिन अगर आप अपना हंड्रेड परसेंट दोगे, अगर आपका फोकस पॉजिटिविटी पे रहेगा, अगर आप अपने आप को बैलेंस रखोगे, अगर आप अपने इमोशंस का ध्यान रखोगे, अगर आप अपनी एनर्जीज को सही तरह से फ्लो होने दोगे, तो वो मंथ जो है वो आपके लिए अच्छी ही रिजल्ट लेकर आएगा। पूरे महीने जहां पे भी चैलेंज आएगा, अपने आप को बोलना है कि यहाँ से कुछ बहुत बेहतरीन निकलने वाला है और मैं अपना हंड्रेड परसेंट डालूँगा, डालूँगी और पॉजिटिव रहूँगा या रहूँगी उस बेहतर चीज़ को बाहर निकालने के लिए। तो डेफिनेटली हर एक सिचुएशन में कुछ बहुत अच्छा निकलने वाला है और आपने ये याद रखना है, हर एक चैलेंज जो है वो किसी तरह का पॉजिटिव रिजल्ट आपके लिए लेकर आने वाला है और इस चीज़ को आपने ड्यूरिंग द मंथ बिल्कुल भी नहीं भूलना है। देखते हैं आपके सोल हेल्पर्स जो है वो आपको क्या कहना चाहते हैं। सो लेट्स सी आपके सोल हेल्पर्स का क्या मैसेज है। Taurus for the month of March soul helpers. Okay so let's see आपके सोल हेल्पर का क्या मतलब। सोल हेल्पर का मैसेज है number thirty, a partnership for the new age, it is time to welcome it. So नई तरह से नई रोशनी, नई पार्टनरशिप, नए रिलेशनशिप, नई जर्नी, नई बिगिनिंग आपकी लाइफ में आ रही है और ये टाइम है जब आप उसको वेलकम करें, उससे घबराएँ ना, उससे परेशान ना हो, अपने आप को नेगेटिवली ना लेकर जाएँ। ये कई बार ऐसा हो सकता है कि कोई आपकी सेल्फ अवेयरनेस पे आपको ध्यान देना हो, कुछ चीज़ों को लेकर आपको नेगोशिएट नेगोशिएट करना हो। ये हो सकता है कि आपकी डिजायर्स जो हैं वो दूसरा पर्सन जो है महसूस करे। हो सकता है कि आपको कंट्रोल को लेट गो करना पड़े, हो सकता है कि आपको दूसरे लोगों के हिसाब से थोड़ा सा चलना पड़े, हो सकता है कि दूसरे आपकी लाइफ को बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट करें। तो ये सारी एनर्जीज जो है ना, ये लोगों की हैं, या आपके आसपास की एनर्जीज हैं, आपके आसपास की सिचुएशंस की एनर्जीज हैं और वो आपको इन्फ्लुएंस करेंगी किसी ना किसी तरह से, सो दैट आप अपनी लाइफ को एक नए एंगल पे ले जा सको। तो क्या आप रेडी हो उन इन्फ्लुएंसेस को आपकी लाइफ में आने देने के लिए और वहां से एक बेहतर पार्टनरशिप अपने लिए क्रिएट करने के लिए? और अगर आप रेडी हो तो ये महीना आपके लिए डेफिनेट है और ये महीना आपके लिए अच्छे चेंजेस लेकर आएगा। लेकिन अगेन मैं बोल रही हूँ, अपने आप को इमोशनली स्टेबल रखिएगा। हर इंसान, हर एक के लिए कुछ ना करना या किसी के लिए कुछ गलत ना बोलना, इमीडिएटली लोगों को जज ना करना, इमीडिएटली सिचुएशंस को जज ना करना बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाला है, क्योंकि महीना डेफिनेटली कुछ Challanges लेकर आ रहा है। बात करें आपके हेल्थ कलर, नंबर और चक्रा ऑफ द मंथ की, तो नंबर ऑफ द मंथ में आपको नंबर सिक्स दूंगी अनडाउटली। नंबर थ्री और नंबर सिक्स दोनों की एनर्जीज आपके लिए बहुत पावरफुल रहने वाली हैं इस महीने। Colour of the month green, हर किसी भी हाल में ग्रीन और रेड, इवन ब्लू, ये तीन कलर आपके लिए बहुत पावरफुल रहने वाले हैं। हो सके तो आपने रूट चक्रा जो कि मूलाधारा होता है, हार्ट चक्रा जो कि अनाहता होता है और थ्रोट चक्रा जो कि विशुद्धि होता है, उसकी मेडिटेशन आपने जरूर करनी है। आप क्या सोचोगे, कहाँ कैसा फील करोगे और क्या बोलोगे, वो बहुत मैटर करने वाला है। और अगर आपकी जुबान पे आपका कंट्रोल हुआ, अगर आपके इमोशन पे आपका कंट्रोल हुआ और अगर आप ग्राउंडेड हुए तो ये महीना आपको बहुत अच्छी रिजल्ट्स देकर जाएगा, जस्टिस न्याय देकर जाएगा, बैलेंस देकर जाएगा, हैप्पीनेस देकर जाएगा, अच्छी अपॉर्चुनिटीज देकर जाएगा, प्यार देकर जाएगा। तो सब कुछ आप इस महीने में हासिल कर सकते हो अगर आपका हार्ट, रूट और थ्रोट जो है वो बैलेंस्ड है। तो इन तीन की मेडिटेशन जरूर करनी है। फिर से बोल रही हूँ, इमोशनल इन्फ्लुएंस नहीं होना है, इमोशनली किसी को जज नहीं करना है और अपनी प्रोमिसेस फुलफिल करनी है। बाकी महीना अच्छा है, अच्छे चेंजेस आएंगे। हो सके तो इस वीडियो को ज़्यादा लोगों तक पहुंचाइए, ज़्यादा Taurus तक पहुंचाइए, क्योंकि थोड़ा सा Challanges है, ये चैलेंजिंग है ये महीना। और आ, बाकी फीडबैक ज़रूर दीजिए। Thank you so much, take care, bye bye.